पनीर की recipe हम सभी की पहली पसंद होती है। हम सभी ने पनीर की ग्रेवी वाली बहुत सारी recipe खाई हुई होती हैं, लेकिन अगर मैं कहूँ बिना ग्रेवी के और बिना तेल के सिर्फ पाँच मिनट में शाही पनीर को टक्कर देने वाली ये recipe बनकर रेडी हो जाती है तो कोई हैरान कर देने वाली बात नहीं है। आपका स्वागत है मेरे YouTube channel sadhnaajaykitchen पर। आज की हमारी recipe है बिना तेल के पनीर की recipe. तो आइए शुरू करते हैं, वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन का इस्तेमाल किया है जिसमें एक चम्मच जीरा डाला है। अब हम धीमी आंच पे जीरे को एक मिनट तक रोस्ट करेंगे। बिना तेल के ही जीरा हमारा एक से डेढ़ मिनट में ब्राउन हो जाएगा। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ एक इंच अदरक मिलाएंगे। अदरक को 10 सेकेंड भूनने के बाद यहाँ पर हम हमारे कटे हुए बारीक प्याज ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटा प्याज का इस्तेमाल किया है। अब प्याज को हम दो मिनट तक धीमी आंच पर भूनेंगे। उसके बाद हमारी कटी हुई सात से आठ हरी मिर्च इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्च, प्याज और अदरक को अच्छे से यहाँ पर तीन से चार मिनट तक रोस्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि धीरे धीरे करके प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें अपने कटे हुए टमाटर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का एक टमाटर इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो ज़्यादा टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने हरी मिर्च का यहाँ पर ज़्यादा इस्तेमाल किया है क्योंकि मेरे घर में तीखा पसंद किया जाता है। अब हमारे टमाटर का कलर चेंज होने वाला है। अब हम इसमें हमारे आधा चम्मच नमक डालेंगे। साथ ही यहाँ पर आधा चम्मच धनिया पाउडर जाएगा, आधा चम्मच हल्दी पाउडर जाएगा। सभी मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और धीमी आंच पर एक से डेढ़ मिनट तक चलाएंगे। यहाँ पर हमारा एक से डेढ़ मिनट तक रेगुलर इसको चलाते रहना है। डेढ़ मिनट हो जाने के बाद इसमें हम एक चम्मच पानी ऐड करेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो नीचे जले नहीं। यहाँ पर एक चम्मच पानी डालने के बाद दो मिनट तक इसे रेगुलर चलाएंगे और टमाटर को अच्छे से दबाएंगे। टमाटर को अच्छे से दबाने के बाद यहाँ पर सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें तोड़कर डालेंगे अपना पनीर। यहाँ पर हमें पनीर को काट कर नहीं डालना है, चूर कर डालना है, यानी कि हाथों से तोड़ कर डालना है। पीसेस में यहाँ पर हम पनीर को नहीं डालेंगे और दो मिनट तक इसे रेगुलर चलाएंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर देना है। मीडियम फ्लेम पे यहाँ पर हमें दो मिनट तक इसको रेगुलर चलाते रहना है। उम्मीद है आपको मेरा तरीका और मेरी recipe ज़रूर से पसंद आती होंगी। तो प्लीज़ वीडियो अंत तक देखने के बाद एक प्यारा सा लाइक करें। पसंद आने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पर हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एकदम खिली खिली परफेक्ट हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है। तो आइए अब हम इसे कर लेते हैं सर्व।
तो आप इस आप इस रेसिपी को पूड़ी, पराठा और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। चाहें तो आप इसे दाल के साथ भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये थी मेरी बिना तेल और बिना ग्रेवी वाली पनीर की सुपर इजी और सुपर टेस्टी रेसिपी। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें।